Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel की और Microsoft Excel में हम आज सीखने क्यावाले हैं Microsoft Excel में हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हम किसी भी column को row में convert कर सकते हैं अब ये देखिए ये हमारे पास एक data है जिसको हम यहाँ पर select कर लेते हैं और यहाँ पर ctrl c press करके copy कर लेते हैं और नीचे लेके आना है row के format में तो आपको alt e s e press करना है क्या press करना है alt e s e जैसे ही press करेंगे तो paste special वाला dialogue box ओपर हो जाएगा और फिर transpose पर tick होना चाहिए और यहाँ से ok कर दिए तो ये देखिए ये जो भी data column के format में था आपने इसे convert कर दिया row में तो I hope की बात समझ में आई होगी thank you for watching this video